किसी भी व्यक्ति के नाम से ही कई बार हम उसके बारे में धारणा बना लेते हैं। इस संबंध में जानकारों का मानना है कि दरअसल हमारे नाम के अक्षर भी हमें काफ़ी हद तक प्रभावित करते हैं। ऐसे में आपका नाम आपकी पसंद नापसंद और जीवन के अहम फैसले लेने की क्षमता को भी प्रभावित करता है। यहाँ तक कि नाम के आधार पर ही लोग नाम के अक्षरों के ज्ञान से आपके पास आने वाली संपत्ति तक के बारे में सटीक बातें बता देते हैं। वहीं कई ज्योतिष इसे ज्योतिष कला का ही एक भाग मानते हैं। उनका कहना है कि चूँकि नाम वास्तव में आपकी राशि की पहचान कराता है, साथ ही आपके नक्षत्र की भी जानकारी देता है। ऐसे में आपके पास आने वाले धन से लेकर व्यक्तित्व तक की कई बातें बताई जाती हैं। जिन व्यक्ति का नाम माँ अक्षर से शुरू होता है, वो मुख्यतः सिंह राशि के जातक होते हैं। सामान्यतः माँ या फिर एम अक्षर एक ही स्थिति के दो पहलू हैं, क्योंकि कई बार लोग सिंह राशि के ना होकर भी एम अक्षर से अपना नाम रख लेते हैं। तो बंधुओं, इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताएँगे एम नाम वालों के लिए, इसलिए इस वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिए। Deshi Bhakti चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, ऑल पर सेलेक्ट कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ Facebook और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर कीजिए। माँ या एम अक्षर के जातकों के बारे में कहा जाता है कि ऐसे लोग बहुत अच्छे गुण वाले होते हैं। ये बहुत ही महत्वाकांक्षी, ऊर्जावान और हमेशा उत्साह से भरे होते हैं। कहा जाता है कि हमेशा ही किसी अनजाने व्यक्ति की सहायता के लिए भी तैयार रहते हैं। इनका नाम इनकी पर्सनैलिटी और डेस्टिनी दोनों को प्रभावित करता है। ऐसा कहा जाता है कि आपका नाम आपके अतीत, वर्तमान और भविष्य को समाहित किए रहता है। हर अक्षर की अपनी अंक की ऊर्जा होती है। अक्षर एम को अंक चार के बराबर माना जाता है। अंक चार साहस, बुद्धि, मेहनत का प्रतिनिधित्व करता है। जिन लोगों के नाम की शुरुआत मां अक्षर से शुरू होता है, वे बेहद वफादार किस्म के होते हैं। ये पारंपरिक और उच्च नैतिक मूल्यों में विश्वास करने वाले होते हैं। ये अपने जीवन में बहुत अनुशासित होते हैं और ईमानदारी से कभी समझौता नहीं करते हैं। साथ ही ये बहुत ही मेहनती और भविष्य की सुरक्षा को लेकर चिंतित रहने वाले होते हैं। ये अपनी लाइफ में बहुत ही फोकस्ड होते हैं। इन्हें हमेशा अपने अगले कदम के बारे में पता होता है। ये नए नए प्रयोग करने में बिल्कुल भी नहीं हिचकते हैं।
ये जल्द किसी से प्यार में नहीं पड़ते हैं। इन्हें खुद को एक्सप्रेस करने और दूसरों के सामने खुलने में थोड़ा वक्त लगता है। ये किसी को अप्रोच करने में भी थोड़ा ज़्यादा समय लेते हैं, लेकिन ये जिससे भी प्यार करते हैं उसके साथ हमेशा खड़े रहते हैं। ये अपने करीबी और दोस्तों के लिए दूसरों से भी लड़ जाते हैं। ये प्रैक्टिकली सोचते हैं और वर्क ओरिएंटेड होने के साथ साथ हर काम को बेहद योजनाबद्ध तरीके से करते हैं। साथ ही गंभीर सोच वाले व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं। ये एक बार जो ठान लेते हैं उसे पूरा करके ही रहते हैं। इनका आत्मविश्वास ही इनको कामयाबी दिलाता है। ये उन लोगों में से नहीं हैं जो बदलाव आने का इंतजार करते हैं, बल्कि ये खुद बदलाव लाने में यकीन रखते हैं। ये हर कदम सोच समझकर बढ़ाते हैं। आप किसी जल्दबाजी में कोई काम या फैसला नहीं करते हैं। साथ ही ये अपने भाई बहनों के भी काफ़ी नज़दीक होते हैं। अब आपको बताते हैं इनके कमजोरियों के बारे में। माँ अक्षर से नाम वाले लोग बहुत ही संवेदनशील और भावुक किस्म के होते हैं। अगर ये किसी के साथ रिलेशनशिप में होते हैं तो अपना सौ प्रतिशत देते हैं। ऐसे लोगों का एक नकारात्मक पहलू यह होता है कि अगर दूसरे अपनी हद पार करते हैं तो फिर ये अपना आपा खो बैठते हैं और इम्पल्सिव हो जाते हैं। ये फिर बिना सोचे समझे कदम उठा लेते हैं। माँ या एम नाम वाले लोग हर छोटी छोटी बात को दिल से लगा लेते हैं। ये लोग हद से ज़्यादा संवेदनशील होते हैं। अगर एक बार इनका दिल टूट जाता है तो ये लोग उससे जल्दी से वापस नहीं उभर पाते हैं। इस अक्षर के नाम वाले लोग बातों को मन में दबाने वाली प्रवृत्ति के होते हैं। कहते हैं ऐसा नेचर कभी-कभी दूसरों के लिए खतरनाक भी साबित हो जाता है। चाहे बात कड़वी हो, यदि खुलकर कोई कह दे तो बात वहीं खत्म हो जाती है। ऐसे लोगों से उचित दूरी बनाए रखना बेहतर है। इनका जिद्दी स्वभाव कभी-कभार इन्हें खुद परेशानी में डाल देता है। ऐसे लोग किसी भी बात को घुमा फिराकर नहीं बोलते, सीधे-सीधे बोल देते हैं। इस कारण अन्य लोगों को इनकी बातें चुभती हैं और वे इनसे शत्रुता का भाव रखने लग जाते हैं। इन लोगों की यही कोशिश रहती है कि इन्हें समाज में मान सम्मान मिले। वैसे अपनी फैमिली को ये बेहद प्यार करते हैं। खर्च करने से पहले ज्यादा सोच विचार नहीं करते। सबसे बेहतर कि और ये ज्यादा आकर्षित होते हैं। कुल मिलाकर जिससे भी ये जुड़ते हैं उससे अटूट प्यार से जुड़ते हैं। साथ ही हर मुश्किल में अपने से जुड़ने वालों की मदद भी करते हैं।
राजनीति में भी ये सफल होते दिखाई देते हैं, क्योंकि ये अगुवाई बहुत अच्छे से कर सकते हैं। ये लोग किसी की मदद करने के लिए हमेशा आगे रहते हैं। कुल मिलाकर इस अक्षर के लोग बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। इन लोगों में आगे बढ़ने का निर्णय लेने की क्षमता होती है। एम अक्षर की लड़कियों का दिल अच्छा होता है और लड़के बड़े ही रोमांटिक होते हैं। इस अक्षर के नाम वाले रिश्तों को लेकर काफी इमोशनल भी होते हैं। इनके ऊपर किस्मत काफी मेहरबान होती है, इसलिए धन और इज्जत भी मिल जाती है। आमतौर पर ऐसे लोग राजनीति में ज्यादा दिखाई पड़ते हैं। ये लोग अच्छे वक्ता और लेखक भी होते हैं। ये लोग काम के प्रति ज्यादा सचेत नहीं रहते हैं, लेकिन किस्मत के धनी होने के कारण सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते हैं। कार्य कोई भी हो, कैसा भी हो, ये प्रसिद्ध और लोकप्रियता की चोटी पर पहुंचते दिखाई देते हैं। पढ़ाई से लेकर करियर तक ये लोग बहुत गंभीर रहते हैं। जिस काम को ठान लेते हैं उस काम को अंत तक ले जाकर ही दम भरते हैं। इनको हर चीज जीवन में देर से या रुक रुक कर मिलती है, लेकिन जब इस नाम के लोगों को सफलता मिलती है तो वो सफलता की चरम सीमा होती है। जीवन में संघर्ष होता है, लेकिन ये मंजिल को पा ही लेते हैं। मां नाम से शुरू होने वाले जातक एकाएक कभी पैसों की कमी से नहीं जूझते। हाँ, ये हो सकता है कि शुरुआत में इन्होंने पैसों का अभाव देखा हो, लेकिन समय के साथ अपनी मेहनत से भी काफी ऊंची उड़ान भरते हुए पैसों के अभाव से दूर निकल जाते हैं। इनके पास अधिकतर आकूत संपत्ति होती है या इनके पास कहीं ना कहीं से पैसा आ ही जाता है। अधिकतर 30 साल की आयु के बाद इनके जीवन में काफी पैसा आना शुरू होता है। यानी भले ही ये पैसा कमाना पहले से शुरू कर दें, लेकिन स्थिरता 30 के बाद से ही शुरू होती है। वहीं इसके बाद भी कभी-कभी जीवन में इन्हें नौकरी या ऐसी चीज़ों को लेकर थोड़ा परेशान होना पड़ता है, यानी कभी-कभी नौकरी आदि को लेकर भी ये झटके खाते हैं, लेकिन फिर भी पैसों की कमी इनके पास ना के बराबर ही फटकती है। हाँ, बुजुर्ग होने पर ज़रूर इनके पास फिर और अधिक पैसा कमाने की लालसा जागती है। इनके ऊपर किस्मत काफ़ी मेहरबान होती है, इसलिए धन और इज्जत इन्हें मिल ही जाती है। ये अच्छे वक्ता और लेखक भी होते हैं। इनमें एक दबी शक्ति ये भी होती है, ये कई बार व्यक्ति को देखकर समझ जाते हैं और ऐसे लोग जो इन्हें पसंद नहीं आते ये उनसे कभी जुड़ भी नहीं पाते हैं। इसके अलावा इनकी नज़र की क्षमता बहुत अधिक होती है, यानी इनकी नज़र बहुत जल्दी लगती है। तो बंधुओं, ये था वीडियो एम अक्षर से शुरू होने वाले व्यक्तियों के बारे में।
जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ Facebook और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। इस तरह के और भी वीडियोस पाने के लिए Deshi Bhakti चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।